Hello guys, welcome back my YouTube channel. अगर आप गमलों के शौकीन हैं तो आप यूट्यूब पर सर्च करें hash B Y D flower pot, तो आपको वहाँ पर नए नए गमले के डिज़ाइन मिलेंगे, तो आप देख सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों आइए वीडियो शुरू करते हैं और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप देख रहे हो decorative tiles and marble design YouTube channel. तो इसमें हम आपको दिखाएंगे ये इसको जो है हमने फर्मा बनाया है और इसको जो है हमने दोनों साइड से 30 सेंटीमीटर इंटू 30 सेंटीमीटर इसको कटिंग किया है और उसके बाद इसको हमने सेंटर से हाफ किया है। और ये जो डिज़ाइन हम बनाएंगे ये 3D rope tile design है, इसको हमने इसी फर्मे से बनाना है। तो ये कैसे बनेगा, जैसे कि अभी आप देख रहे हो यहाँ पर इसको हमने जो इसकी चौड़ाई है वो 5 सेंटीमीटर इसकी हमने कटिंग करनी है चौड़ाई, और कैसे इसको हमने यूज़ करना है ये भी हम आपको दिखाएंगे। तो अभी हमने जो है इसकी चौड़ाई कटिंग की है वो 5 सेंटीमीटर है और आगे से इसके हमने जो कॉर्नर है वो कटिंग करना है। तो इसमें हम यहाँ पर इसमें फर्मे को हम सेट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर इसको फर्मे के साथ जोड़ देंगे और उसके बाद इसकी हम कटिंग करेंगे। तो जैसे कि अभी आप देख रहे हो ये जो इसकी आगे की यहाँ से यहाँ तक जो इसकी लंबाई है वो अभी 7 सेंटीमीटर बन चुकी है। तो आपने इसी तरीके से इसकी दूसरी साइड पर भी 7 सेंटीमीटर पर मार्किंग कर कर उसकी कटिंग करनी है। और फिर कटिंग करने के बाद वो जो आप कटिंग करोगे उसकी जो शेप है वो दोनों साइड से बराबर आपको नज़र आएगी। तो अभी जैसे कि इसकी हमने कटिंग की है तो ये अभी आपको दोनों साइड से बराबर नज़र आएगी। और आप इसको किसी भी साइड से, जैसे कि आप ऊपर या नीचे से, आप इसको कहीं से भी इसकी जो है पैमाइश करोगे तो आप इसको जो है बराबर ही पाओगे चारों साइड से। तो दोस्तों ये तो हमारा जो है इसको हमने बीच में जो सेंटर में यूज़ किया है ये तो वो डिज़ाइन था। तो अभी जो है इसमें जो हमने जो बाहर हमने इसमें जो डार्क ग्रीन कलर की टाइल्स यूज़ की है वो भी हम आपको दिखाएंगे, और जो बाहर वाइट हमने इसमें यूज़ करना है वो भी हम आपको दिखाएंगे। तो जैसे कि अभी हम आपको दिखा रहे हैं, इसको हमने 10 सेंटीमीटर इंटू 10 सेंटीमीटर कटिंग किया है और इसको जो है हमने सेंटर से हाफ करना है। अभी यहाँ से इसको हमने हाफ करना है और इसको जो है हमने कैसे यूज़ करना है ये भी हम आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पर अभी जो है हमने इसको सेंटर से हाफ कर लेना है और उसके बाद हम आपको दिखाएँगे ग्रीन टाइल्स की कटिंग कितनी इजीली करते हैं और शेप कैसे बनानी है उसकी। तो अभी जो है हमने वाइट टाइल्स की कटिंग कर ली है। छोटे पीसेस भी और बड़े पीसेस भी हमने कटिंग किए हैं। अभी हम आपको दिखाएँगे ग्रीन टाइल्स की कटिंग कैसे करेंगे। तो इसमें जो है हमने सात सेंटीमीटर इसकी जो है चौड़ाई कटिंग की है और जो लंबाई है वो भी सात सेंटीमीटर है। तो हमने दोनों साइड से इसको बराबर कटिंग किया है। इसको भी हम सेंटर से हाफ़ करेंगे। इस तरीके से यहाँ पर इसको हमने हाफ़ करना है और इजीली इसकी कटिंग करनी है। तो यहाँ पर अभी हमने ये भी कटिंग कर लिया है और उसके बाद अभी जो है हमने जो ग्रीन कलर के जो बड़े पीस हैं, इनको भी हम कटिंग करेंगे। इसको हमने जो इसकी चौड़ाई है वो पाँच सेंटीमीटर कटिंग की है और इसको जो है जैसे कि हमने अपना फर्मा है उसको यूज़ करना है। तो हमने फर्मे के अकॉर्डिंग इसकी कटिंग करनी है, जैसे कि हमने शेप बनाई है वाइट कलर के पीस की, सेम इसकी शेप बनानी है यहाँ पर इसी तरीके से। और इसको मार्किंग करके कटिंग करना है। इसको हमने मार्किंग करना है साढ़े सोलह सेंटीमीटर। यहाँ पर हमने मार्किंग की है साढ़े सोलह सेंटीमीटर पर और इसकी हमने सेम कटिंग करनी है। अभी जो है हमने कैसे इसको यूज़ करना है, कैसे अपना डिज़ाइन बनाना है, ये हम आपको दिखाएँगे। तो आइए हम आपको दिखाएँगे डिज़ाइन कैसे बनेगा। सबसे पहले हमने बड़ा पीस जो ग्रीन और वाइट है ये यूज़ करने हैं। कैसे करते हैं, जैसे कि हमने आपको दिखाया है कैसे हमने इनका सेंटर से हाफ़ किया है और कैसे इसको हमने यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम आपको दिखाएँगे हमने वाइट टाइल्स को कैसे यूज़ किया है और उसके बाद हमने कैसे ग्रीन टाइल्स को यूज़ करना है। तो सबसे पहले आप वाइट टाइल्स यूज़ करोगे और उसके बाद आपने ग्रीन टाइल्स यूज़ करनी है और उसके बाद फिर वाइट टाइल्स यूज़ करनी है। और जो छोटे पीसेस हैं वो आपने इस तरीके से लगाने हैं यहाँ पर ईज़िली। तो इसी तरीके से आप अपना डिज़ाइन आसानी से कंप्लीट कर सकते हो और आप इसको अपने फेवरेट कलर में यूज़ कर सकते हो। जैसे कि अभी हमने इसको डबल कलर में यूज़ किया है, लाइट और डार्क में इसका कॉम्बिनेशन बनाया है। इसी तरीके से आप अपने एरिया के अकॉर्डिंग इसको साइज़ में छोटा या बड़ा भी बना सकते हो और, और आप अपने फेवरेट कलर में इसको यूज़ कर सकते हो। आपके कोई भी पसंदीदा कलर हैं तो आप इसमें लाइट और डार्क यूज़ करेंगे तो आसानी से आप ये डिज़ाइन बना सकते हो। तो जैसे कि हम आपको बनाकर दिखा रहे हैं, आप इसको डोर मेट में या बॉर्डर में आप इसको यूज़ कर सकते हो और आप इसको साइज़ में छोटा या बड़ा भी बना सकते हो। आप इसको ग्रेनाइट में या मार्बल में भी यूज़ कर सकते हो। आप इसको वॉल या फ्लोर पे यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों, इसी तरह हमारे चैनल पर बने रहिए, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। कमेंट सेक्शन में हमें बताइए हमारी वीडियो आपको कैसी लगी।